तो बाइ, पिक्छरद है पिछले लेक्चर आमाई मेने क्या बता था है, काॉंटर्संग हैड बोल्ट बता था, तो इसमें बता था, कि मैं मुझे सब्सक्राइब इफेक्टि लैन्द निकालने के लिए, यह पता है था counter strength head वाला में ने ठीक है दूसरा question, दूसरा point क्या बनता है इसमें counter strength head में कि for fast marine tension having the counter strength head tensile strength is reduced by 33.30% and no dex in the same strength calculation ठीक है भाई आसान में, जब मतब कोई, जब मैं किसी दो plate को, जब मैं किसी दो plate को counter strength head bolt से join करूंगा, ठीक है तो जो, इसमें, जो tensile strength होगी किसकी, जो tensile strength होगी इसमें, जो bolt में जो tensile strength होगी, ठीक है, वो कितनी percent reduce जाते, 33.30% reduce जाते, तता share strength कोई, कोई reduction नहीं होता ठीक है, ये बात समयागी, चलो भाई ठीक है, अब देखो भाई, bearing type bolt पिसले action में थोड़ा ज्यादा खुलगे नहीं बता पाया था मैं ठीक है, तो मैं बताता हूं चाहता हूं, आपको bearing type bolt क्या होता है, ठीक है, तो bearing type करने के लिए इस plate में stress加शनेहे यह, माना जितनी烏फ हो गई, अब यह stress, इन stress को balance करने के लिए बोल्ट पर इधर सब इस्टेस लगेगी इन इस्टेस को बैलंस करने के लोल्ट पर इधर सब इस्टेस लगेगी इस डेक्शन में लगेगी ठीक है फिर तीसरी प्लेट यह हो गए ठीक है यह लोड लग रहा है तो यहां पर जो बैलंस इस्टेस ही होगी है इस बसे जननेट ह यह जो आई अफ़फ Almost लोड़ी है अब कुछ एक्जामपल देख लो गजामपल लो कैसा कि लिए जैसे पास मेरे भॉर नाज जोई ऊंचैनर क्या एप फॉस्स लेघ्सapor। फES लग रहा है तो बाई तुमारे पेपर में आता है ऐसी डिरेक्ट डिंग्राम बना दें तो ना जो जाग है October. इसेंटरीक आने लौनी आधो यहन पे नोनी Mommy раз है अब देखो यहाँ पर यहां पर शुद्रीक है इसकी mine Oh घोनिफ तो से इक दिरेक्समल arrive की डरिया है कboys के तो यह खीox होने तो इसको को हैं अलगें इंसांट्री इंस्हांट्ट सेल्ट मिछेंगहर कि और जो गये के बेसे चुन shepherd के सव्फिन एक च्यूंत बोल दघारके एह सब्सक्राइब लगाए अधम इस परकार के कनेक्ष्ट ऑंपという यहां आपको जाह रखने हैं इंपोटेंट चीज अब देखो एक तोपिक देख अस्टाइक और टेकीं रिविट क्या ओता है तैकिंग पॉल्ल फड़ी है एक घजट पलेट अंगल सेक्सट हर या जो इनकर नाथ है इस घजल प्लेट को क्या करना, एंगल स firms क्या करना, जो इन करना, तो देखो मैं यहां से, देखो बर से मना रे, इस टेडस हो का कर나 है ये जो क्रोسم सिर्खे ? एक क्रोर मत्वत सी क्लूब हो गैज़ थी। एंगल सेंग्मेस स एक्सिंग हो गया? यह भी क्या होगे एंगल सेक्सण ओ गया ही को दी होगी घखनी ऊफ्यु मैं एंच्छी किолगे चैंद अब ठेखो यह तोफ में चाहिए या लगा दी तॉटल लाधिया जुश्या धिस्ट्राइब और यहा लगा तो दोनों एंगल सैक्षन को जूइन करने के लिए को एक बोल्ट लगाता इक बोल्ट में प्हें और बल्ट si opening trick और जो कनेक्षण में जोिए चाहिए लोकल किली को क्या लोकल बकलिंग को मिनिमेज करने के लिए टैक बोल्ट का यूज किया जाता है भाई ध्यान अगना है चीज़े बहुत इंपोटेंट चीज़े ठीक है अब जब कुछ भाई इस्पेसिपी के सब्सक्राइब टैक बोल्ट के टैक बोल्ट की जो पिछ वना बतिश टी और 300 mm which is which is less यह कब लेंगे जब पलेट जब पलेट वैदर से एक्सपोज नहीं हो जब पलेट वैदर से एक्सपोज नहीं हो तब क्या लेंगे इतनी लेंगे टैक बोल्ट के ठीक है आगशाए बाई समझ में मतब एक्सपोज नहीं डूस्रे केस में 16T और 16 T और 200 mm लेंगे यह कब लेंगे जो इन में दोनों लास होगा यह कब लेंगे जब प्लेट एक्सपोज हो रही है किस से वैदर से एक्सपोज हो रही है ठीक है देखो चोती कंडिशन जो तुम्हारे पेपर हम कुछ आती है जो टैक बोल्ट में जो पीचिंग होते है टैक बो बहुत बढ़ी है यहां तर समय में आगया तो आपके अब देखो भाई मुझे क्या करना है एक परकार का क्या आता है एक इस स्पेसिपिकेशन लिग लो भाई जैसे क्या आगा कि जब में बेरिंग टैप बोल्ट का डिजाइन करता हूं तो उसके डिजाइन है भाई निमन में अधीर 859 reopen के उटेशन सोते हैं अधीर अधीर के ब्लेट के बीच में बीच में इस सेरीस से आधीर घुबिशन के आता है बाई फिर ईनिफोन होना चाहिए नेक्स जंसरों आप्टेक्स तब बोल्ट से गुडुप में होंगे तथा ड्रेक्ट लोड से सब्जेक्टिट रोने तो लोड एकवली शेर होना चाहिए समझे क्या मतलब ऐसे एक बोल्ट ही होगा दूसरा बॉल्ट ही होगा ठीके जब यहां से लोड लगा हमामें P तो भाई P बटे 2 इसे लेना चाहिए और P बटे 2 इस बोल्ट पो लेना चाहिए equally share होना चाहिए लोड कर ठीक है आगे सान में चोला भाई बहुत बढ़िया क्यों की क्या कर criteria नेकंस्टोपी क्या हो गालकुलेशन इसट्रैंद की कैलकुलेशन इस्ट्रैंद की टी कलकुलेशन वेदन कीरें तक बॉल्ट की ड्वारा जो जोंट पनाव 방 स्टेंथ हम तीन परकास तहल्ते हो थिक एक तो शेर हो गई भी तो देखो पर यहाँ पर लगा रहा है तो मैं जब लगा रहा हूं यह लगा रहा हूं तो ये बोल्ट कितना रिजिस्ट कर रहा हूं इस लोड को, ये बोल्ट, ये वाला बोल्ट कितना रजिस्ट करना इस बोल्ट को, तो उसे क्या बोलते है, शेर स्ट्रेंद बोलते हैं, ठीक है, तो शेर स्ट्रेंद को वी एनस्ब से डिनोट करते है, वी एनस्ब वरावर क्या आता है, एफ यू बी गुना ए एन बी बटे शेर स्ट्रेंद का फोर्मूल आता है, जहां पे FUB क्या होता है, Ultimate Strength of Bolt, Ultimate Strength of Bolt and B Country आटा है, root, मतलब मैंने बताया था न, bolt यह bolt क्या हता है, जे आटाना पर यहां पर क्या हता है, यह thirdly होता है, thirdly root का area, खीतना होता है, 0.78-p Vou black, इंटू दी स्क्राइब यह होता था ठीक है वाई यह आपको बाद याद रभनी है अब देखो भाई कुछ reduction factors होते हैं यह आगया ना share stand क्या है share stand किसकी bolt की अब कुछ reduction factor होते है अब क्च reduction factor होते हैं इस्यह // क्यों यह क्या होगी टोटल लागगी क्या होगी ल, रॉपक ल, यह श्माइब ल, यह क्या होगी छे वागी ल, तोटल ल, यह क्या होगी किस से जाद हो जाती 15 x D से जाद हो जाती है तब इस case में क्या लेते हैं reduction factor लेते हैं तो इसकी तो इस टेंट क्या हो जाएगा देखो VNSB वराबर क्या हो जाएगा VNSB FUB गुना A NB बटे अंडरूर 3 गुना B LJ हो जाएगा ठीक है आगे समय में Lj क्या हो जाता है 15 x D में ने वह जाता है LJ हो जाएगा ूँ D क्या हो जाएगा तब यू तो नो सब डाइगा कंस अ सब्सक्रापशर सुप्राइन नीखन अंगी पाम हिर डिचन सेites किंग लिएगूमो इप्रspl Intelli पेंट फित रिमद्लइन पकारी आपो एक का मतरी एल जी एल जीश्य हम जब ग्राइट आंगी इसे 8 into D से क्या हो जाद हो जाद हो जाए तब इसकेस में क्या गए share capacity फिर हमार reduce हो जाते है ठीक है वो बताओंगा में grip land क्या होते है grip land क्या होते है जैसे एक plate है दूसरी plate है यह मैंने क्या का रखी बोल से जोड रखी है ठीक है तुझ जो यह वाली length हो ती यह वाली length हो जो क्या बोलते है grip land beta lg जब इसका value 8 into D से जाद हो जाता है तब क्या होते है share capacity क्या होते है reduce हो जाती है वो कितने factor से reduce हो जाती हो जो बताओंगा beta lg बराओंगे तो मैंने क्या हो जाता है 8D बटे 3D plus के lg ठीक है यह क्या ळाता है lg,lg मतल़ grip land यह क्या हो जागी फूब गुना ए एन बी बटे अंडरूर तीन गुना अगर मैं गृप लैंग को इस तो बीटा इस से मुल्टिकल हो जाएगी ठीक है भाई अब देखो तीसरा एड़क्शन फैक्टर कब लेगा जब पैकिंग प्लेट जब हम पैकिंग प्लेट करते हैं जब हम दो प्लेट को जब हम दो प्लेट को जोइन करते हैं जब हम दो प्लेट को क्या करते हैं मर भाई जोइन करते हैं तो एक प्लेट की थिकनस क्या होते हैं कम होती जब दूसरी प्लेट की थिकनस क्या होती है जादा होती है तो इस परकार हम किसका यूज करते हैं पैकिंग प्लेट का यूज की थिखनश Tpk 6 mm से जाद हो जागी किस से जाद हो जागी भई 6 mm से जाद हो जागी तो इसके कहाद के आज़ागी शेर कैपेसिटी है वो क्या हो जागी रिडूस जागी वो इस फैक्टर से रिडूस जागी बिटा Pk बराबर 1-0.0125 Tpk जहां पर Tpk होते थिखनश ओफ दा अंडरूट 3 ठीक है वाई गुणा बीटा LJ गुणा बीटा LG गुणा बीटा Pk और बटे बटे गामा एम बी बोल्ट की फैक्टर ओफ सेप्टी तो बोल्ट की फैक्टर ओफ सेप्टी किसी लेते है वाई 1.25 लेते है ठीक है आगे वाज समझ में आतर अब देखो बाई अबनात देख लो है Bearing capacity की. Bearing capacity किसकी? Bill की Bearing capacity of bolt Bearing capacity में भी इनिकाले आपको बता है जब Bearing franchise maturity को होता है जब plateünden both तो इस परकार के failure को क्या बोलते है, भी अलियों, तब धार नगना, वी बनाबर देच लोता है, 2.5, KB, क्वे जोड़ों बता है, बतावा मैं किस प्रिम गया लोग बता है, D इंटू T इंटू FU, बते, 1.25, यह 1.25 क्या लोग है, यह प्लेट की अल्टिमेट एंट साई स्ट्रेंथ समय यह पर की अल्टिमेट एंसाइल इस्ट्रेंथ जहां पर के ब्लू के आती है इन्व मिन होते है इब टेंट इस्टी बटें टी तिरी इंटुदी माइनस की 0.25 F U B बटे F U और 1.0 जो इन तिनों में जो इन चारों मिनियों होगी वो क्या होगी? K की, K B की मिनियों होगी जहाँ P क्या होता है? N इस्टैंड D क्या होता है? डामेटर ओग दा होल P क्या होती? P पिछ F U B क्या होती? जाती बोल्ट की अल्टिमेट एंसलिस्ट है F U क्या होता है? F U क्या होता है? प्लेट की अल्टिमेट एंसलिस्ट है अब क्यों होगी? अब क्या गाईज थैंक्यू